जनपद प्रयागराज के लिए ये अत्यंत गर्व का विषय है कि एयरफोर्स डे में जो एयर शो होने जा रहा है, उसके लिए पूरे भारतवर्ष में जनपद प्रयागराज का चुनाव किया गया है। इस अवसर पे सभी प्रयागराज के निवासियों से मैं अपील करता हूँ एज़ पुलिस कमिश्नर प्रयागराज कि जो ट्रैफिक एडवाइजरी दी गई है और जो ट्रैफिक के रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं उसका पालन करें और उसका पालन करने में प्रयागराज की पुलिस, प्रशासन और एयरफोर्स के कर्मियों का सहयोग करें। इसके साथ ही साथ सभी को ये अवगत कराना है कि एयर शो क्योंकि आसमान पे ऊंचाई में होगा तो ये उतना ही मनोहारी झूसी, अरैल और सिटी साइड, संगम साइड से दिखेगा। तो इसके लिए कोई आ, हमारे को किसी अन्य स्थान पर पहुंचने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये ऊंचाई पे होगा तो आप अपने निकटस्थ स्थान से भी उसको उतना ही मनोहारी रूप से देख सकते हैं और इसका लाइव टेलीकास्ट जो है हर टेलीविज़न पे किया जाएगा। प्रयागराज की पुलिस हर जगह पे आपके सहयोग के लिए, आपकी मदद के लिए तत्पर है, खड़ी हुई है। ट्रैफिक रिस्ट्रिक्शंस का पालन ज़रूर करें। साथ ही दो रिस्ट्रिक्शंस और लगाए गए हैं। किसी भी पुल पर अपना वाहन ना रोकें और किसी भी पुल पर पैदल खड़े होकर शो को ना देखें, क्योंकि पुल के ऊपर रुकना जो है वो ठीक नहीं होगा, उसे दूसरों के लिए असुविधा होगी और साथ ही साथ अपने लिए भी दिक्कत हो सकती है। इसलिए पुल पे किसी का भी पैदल रुकना अथवा वाहन को रोकना मना है। तो किसी भी पुल पे वाहन और पैदल नहीं रुकेंगे कोई भी। साथ ही साथ नदी में दोपहर के समय चप्पू वाली बोट्स जो हैं, जो प्राइवेट बोट्स हैं, इन पे रोक लगाई गई है। एसडीआरएफ और जल पुलिस की बोट्स यही वहाँ रेस्क्यू के कार्य के लिए तत्पर रहेंगी और वहाँ पे रेस्क्यू के कार्य के लिए जो बोट्स हैं, इसके अतिरिक्त अन्य किसी बोट का एयर शो के दौरान प्रयोग नहीं किया जाएगा। जनता से अपील है कि 6 तारीख को फुल ड्रेस रिहर्सल और 8 तारीख को शो के समय पतंग ना उड़ाएं, गुब्बारे ना उड़ाएं और कोई भी अपने छत पर किसी नॉनवेज या कोई खाने पीने का सामान ना रखे, जिससे पशु ये पक्षी उधर की तरफ ना उड़ें। इसका हम लोगों को विशेष ध्यान रखना है और अब सभी से इस सहयोग की अपील एज पुलिस कमिश्नर प्रयागराज मैं करता हूँ।